Hello student, स्वागत है आपका ग्लोरी स्टडी पॉइंट क्लास में। मैं Shivam sharma. स्टूडेंट्स, आप लोगों के सभी के कमेंट ही आते हैं कि सर आप डेली हमें अपडेट देते रहिए कि रिज़ल्ट कब आएगा, चाहे जो भी न्यूज़ हो, जैसा भी अपडेट आपके पास आता है तो आप हमें डेली अपडेट कीजिए रिज़ल्ट को लेके। तो आज के इस वीडियो में आपसे रिज़ल्ट के रिलेटेड बात करूंगा और ग्रेस मार्किंग के उस पर भी जो बच्चे काफ़ी ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं, सर ग्रेस मार्किंग पे भी वीडियो बनाइए और एसएसटी में हमें किस तरीके से नंबर दिए गए होंगे, किस तरीके से हमारा रिपोर्ट कार्ड रहेगा, कि हमें नंबर किस तरीके से दिए गए होंगे, हमारा परसेंटेज कैसा बनेगा। तो आज के इस वीडियो में सारे टॉपिक डिस्कस करेंगे और आपके रिजल्ट को लेकर भी अपडेट है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आप लोग सभी कहते हैं कि सर वीडियो रोज़ डालिए, थोड़ा अपडेट मिलता रहता है, चाहे जो भी न्यूज़ हो, जैसा भी अपडेट आए आप हमें डेली अपडेट करते रहिए। तो इसलिए मैं डेली आपके लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, डेली आपको कुछ ना कुछ अपडेट दे ही रहा हूँ। ठीक है, तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले नॉर्मली अगर हम बात करें, यहाँ पे देखेंगे आप कि Uttarakhand board result 2023 class tenth and twelfth, Uttarakhand board के 10वीं या 12वीं के रिजल्ट को लेकर बड़ा अपडेट आ रहा है। जल्द ही बोर्ड का रिजल्ट क्या होगा, जारी होने वाला है। कहने का मतलब है <coughs> कि बोर्ड अब सीबीएसई के बाद जल्दी रिजल्ट जारी करेगा, जैसा कि कल भी मैंने अपना वीडियो एक अपलोड किया था। हाई स्कूल व इंटर की जो है कॉपियों का मूल्यांकन और नंबर चेकिंग का कार्य क्या है, कंप्लीट हो चुका है। अब नीचे देखिए साफ साफ यहाँ लिखा हुआ है इन्होंने, तो पूरा हो चुका है। अब रिजल्ट बनाने का काम क्या है, जारी है। बताया जा रहा है कि अगर सब कुछ सही रहा तो, यानी कहने का मतलब है जो कार्य आपका प्रोसेसिंग चल रहा है, जैसा कि कल मैंने आपको बताया भी था अपने कल के वीडियो में मैंने जो डाला था इवनिंग टाइम में, उसमें मैंने आपको बताया भी था कि नोटबुक रिजल्ट सब कुछ आपकी कॉपी चेकिंग सब कुछ सब कुछ तैयार है, बस एक बार रीचेकिंग होती है। तो कह रहा है इन्होंने क्या कहा है कि सब कुछ अगर ठीक रहा तो मई अंतिम सप्ताह यानी 25 मई तक, यानी मई का जो लास्ट वीक, यानी मैंने आपसे कहा है 25 मई से 31 मई के बीच में आपका रिजल्ट, यानी लास्ट वीक आपका वही होता है 25 मई से 31 मई, तो उसी बीच में आपका रिजल्ट आएगा। और हाई स्कूल के परीक्षा परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे, यानी इंटर और हाई स्कूल के जो परीक्षा परिणाम है मई के अंतिम सप्ताह यानी 25 मई तक आपका रिजल्ट क्या है घोषित कर दिया जाएगा, ऐसा ये बताया जा रहा है। ठीक है कि कई रिपोर्टर्स के थ्रू भी, मीडिया रिपोर्टर्स जो हैं जैसे अमर उजाला, कई रिपोर्टर्स हैं, आप जिनका भी आप देखना चाहें न्यूज़पेपर में किसी का भी देख सकते हैं आप, कोई एक पर्टिकुलर नाम नहीं है कि हाँ कि पर्टिकुलर एक ही। तो अधिकतर सभी जितने भी मीडिया रिपोर्टर्स हैं सभी का मानना यही है कि जो रिज़ल्ट है आपका मई अंतिम सप्ताह में क्या होगा, आपका जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, आप ये आगे आप यहाँ देखेंगे क्या लिखा हुआ है इन्होंने, तो यहाँ पे देखेंगे कि Uttarakhand board के अपर सचिव बृजमोहन सिंह रावत ने बताया हमारे द्वारा यथा समय, जो चीज़ मैंने आपको कल बताई थी वही सेम यहाँ पे लिखी हुई है, देखेंगे आप। यथा समय से 10वीं और 12वीं की जो परीक्षाओं का मूल्यांकन कार्य किया जा चुका है। कॉपी में दिए गए नंबर परीक्षकों द्वारा ओएमआर शीट यानी ब्लैक अवार्ड में अंकित ब्लैक अवार्ड में अंकित किए गए हैं। इसका डाटा परिषद कार्यालय को जमा किया जा चुका है, यानी जो आपके जो मार्किंग सिस्टम होगा जिसमें नंबर आपको दिए गए होंगे वो शीट जो है कहाँ है, डाटा परिषद में क्या कार्यालय में जमा हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, जैसा ये कहना चाह रहे हैं इसको मैं समझाता हूँ आपको। डाटा चेक किया जा रहा है, यानी डाटा चेकिंग का काम कर रहा है। जैसे मैंने कल आपको बताया था कि आपका नाम अगर गलत होगा तो उसको रीचेक किया जाएगा, आपके नंबर कहीं बाई मिस्टेक मिस हो गए, टोटल आपका करके दे दिया कहीं पर, अगर प्रैक्टिकल के मार्क्स नहीं चढ़े बट टोटल नंबर आपके चढ़ चुके हैं, तो वो होता है, वो चेकिंग आपका चल रहा होगा। यदि यह काम भी तय समय पर पूरा हो गया, यानी जो समय उनको दिया गया है उस टाइम पीरियड में अगर आपका काम पूरा हो जाता है ये रिजल्ट चेकिंग का, तो आपका रिजल्ट 25 मई तक क्या कर दिया जाएगा, घोषित कर दिया जाएगा। ऐसे में एक है जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं वो डेली क्या है, दिन रात मेहनत करने में लगे हुए हैं। तो अब यह बात करते हैं, ये तो था रिजल्ट का अपडेट, यानी रिजल्ट जो है डेफिनेटली अब आप ये श्योर समझ लें कि 25 से 26 मई में आपका रिजल्ट आपके हाथ में आपके सामने आ जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। और अभी एक ऑफिशियल नोटिस जो है उत्तराखंड बोर्ड रिजल्ट देने से चार पाँच दिन पहले ज़रूर जारी करता है। तो आप ये मान के चलिए जो एग्जैक्ट डेट है आपको 20 मई तक बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि आपका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। अभी आप ये तय मान के चलिए, क्योंकि सभी जितने मैं कह रहा हूँ, जितने मीडिया रिपोर्टर्स हैं, चाहे यूट्यूब चैनल हैं, कुछ भी हों, वो सभी एक ही डेट के पीछे लगे हुए हैं कि 25 मई 25 मई 25 मई। तो डेफिनेटली आप इस चीज़ को 100 परसेंट तो ना मान के पर 90 परसेंट श्योर मान सकते हैं कि 25 मई को रिजल्ट आपका आ जाएगा। तो अब आगे हम बात करते हैं स्टूडेंट्स के ग्रेस की, यानी ग्रेस सिस्टम क्या है। तो देखो स्टूडेंट्स, ग्रेस सिस्टम का क्या रोल रहता है। जो आपका हमारा जो लैंग्वेज हिंदी है और इंग्लिश है, ठीक है, हिंदी लैंग्वेज में आपको कोई ग्रेस नहीं मिलता है। इस चीज़ को आप अपने माइंड में पहले से ही कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें। हिंदी में किसी को ग्रेस नहीं दिया जाता क्योंकि वो हमारी मातृभाषा है, ठीक है, इसमें आपको ग्रेस नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं अदर सब्जेक्ट की, जैसे मैथ्स, साइंस और एसएसटी हो गया। इसमें ग्रेसिंग सिस्टम क्या रहेगा, अगर कोई एक बच्चा अगर किसी सब्जेक्ट में फ़ेल होता है तो मैक्सिमम, जहाँ तक मेरा अपना मानना है और अपनी ओपिनियन है, और जैसा कि यूबीएसई की साइट पे यानी ऑफिशियल साइट पे दिया गया है, तो टोटल आठ नंबर का ग्रेस दिया जाता है। और पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट में पूरे आठ नंबर नहीं दिए जाते, सिर्फ मैक्सिमम छः या छः नंबर या पाँच नंबर का ग्रेस दिया जाता है मैक्सिमम। जो आपका आठ नंबर का ग्रेस होता है वो दो सब्जेक्ट के लिए होता है, ठीक है। आपको मैक्सिमम एक सब्जेक्ट में छः नंबर दिए जा सकते हैं। अगर आप दो सब्जेक्ट में फेल हैं तो अप्रोक्सीमेट आपको ग्रेस ढंग से उन नंबरों को कन्वर्ट कर दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर आप एक सब्जेक्ट में तीन नंबर से फेल हैं तो एक सब्जेक्ट में आपको तीन नंबर दे दिए जाएंगे, दूसरे नंबर में अगर दूसरे सब्जेक्ट में आप दो नंबर से फेल हैं तो उसमें आपको दो नंबर दिए जाएंगे। एक सब्जेक्ट में पूरा आठ नंबर का ग्रेस नहीं मिलता। हाँ, वो इन केस उस केस में मिलता है कि वो भी सुन लीजिए, आपको वो उस केस में मिलेगा जब आपका एक ही सब्जेक्ट में आप फेल हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे के ट्वेंटी फाइव नंबर आ गए, ठीक है, और वो मैथ्स में फेल हो रहा है, तो कम्प्लीटली उसे आठ नंबर का ग्रेस देके क्या कर दिया, पास कर दिया। बट अगर कोई बच्चा दो सब्जेक्ट में फेल होगा तो उसे प्रॉपर ग्रेस नहीं मिल पाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर कोई बच्चा दो सब्जेक्ट में फेल है, एक में एक नंबर से और दूसरे में सात नंबर या छः नंबर से, तो कम्प्लीटली उसे आठ नंबर का ग्रेस इस तरीके से मेरे हिसाब से नहीं प्रोवाइड करवाया जाएगा। मैक्सिमम जो है दो सब्जेक्ट के लिए एक सब्जेक्ट में पाँच या छः नंबर और दूसरे सब्जेक्ट में दो या ऐसे नंबर का रहता है।
ठीक है। तो अगर आपको अभी भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा ग्रेस पे ही एक वीडियो बना के दे दूंगा, तो उसमें आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.